पत्थर से मार मार कर युवक की हत्या करने का मामला सामने आया है चहरे को बुरी तरह शत विशत कर शौव को सड़क किनारे फेंक दिया राहगीरों की सूचना पुलिस ने शौव को हॉस्पिटल के मौर्चूरी रखवाया है घटना बालोतरा के पचपद्रा रिफाइनरी एरिया में रविवार रात साठे नौ वजे की है मृतक भोला मलिक 36 वर्षी जारखंड के सिंधरी धनबात का रहने वाला था जानकारी के अनुसार रविवार रात को नागाडा राय होटेल के पीछे जेबियल कमपनी के पास सड़क के नारे शत विशत और लहू लुहान शौव पढ़ा मिला सूचना के बाद शेतर में संसनी फैल गई सूचना पर पच्पद्रा पलिस मौके पर पहुँची और ROB को अपने कबजे में लेकर बोलेरो कैमपर गाड़ी की डाल कर बालोत्रा की राजकी नाहटा अस्पताल लाया गया शौबालोत्रा राजकिय नाहटा अस्पिताल की मौर्चूरी में रखवा दिया गया है मृतक के परिजनों को घटना की जानकारी दी गई पोस्ट माटम के बाद शौब परिजनों को सौपा जाएगा सब इंस्पेक्टर सुरा राम ने बताया कि रविवार रात करीब साढ़े नौ बजे घटना की जानकारी मिली थी युवक के शौब के पास खून से सना हुआ एक पत्थर मिला है शुरुवाती जाँच में सामने आया है कि युवक पर पत्थर से हमला किया गया है पत्थर से चहरे को बुरी तरह शत्विशत कर दिया गया युवक की हत्या करने के बाद शौब को सड़क किनारे फेंग दिया गया फिलहाल पुलिस मामले की जौँच में जुटी है बालोतरा जिला मंडल हेड ओम प्रकाश गहलोद की रिपोर्ट